सर्व मंगल मांगल्य शिवे सर्वास्त साधिके शरन्य त्रियंबिके गौरी नारायनी नमास्त ते कर दो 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 सह। कर दो कर दो वाजे अस्त उदय के वीना प्रतिक्षण मेरे वाजे अस्त उदय के वीना प्रतिक्षण प्रतिक्ण कण मेरे तो तान का खाख लगाएगी लगता है गले में कुछ खराश हो गई यह क्या है किरन है अरे यह क्या बताएगी मैं सब जानता हूं आज कल की पॉंद को तहलियों के साथ दोदर भटकना देर रात तक चिला चिली करना जो मन में खाना पीना यह संगीश सिप्रेम के लच्छन ह अईसा में कुछ नि होने वाला है ने गुरुजी ऐसा मत कहिए किरन तुम्हें शास्तुरे संगीत की उचाईयों को छूना है या नहीं उसके लिए गुरुजी के चरणों में मन प्रान से अपने आपको समर्पित करो सौरी गुरुजी सौरी गुरुजी हम दो चार दिन के रोज का नातक है अच्छा सुन वो नियोस पार्टी के टिकेट्स लेके आई आया हूँ यारो दिल अपना देके आखों में चहरा किसी का लेके वो दिल का कातिल दिल बर हमारा जिसके लिए मैं हुआ आवारा मिलते ही जिसने चूमा था मुझे को फिर ना पलटके देखा तोबारा और इसलिए दोस्तों मैंने फैसला किया कि फिर कभी किसी से प्यार नहीं करूंगा कभी किसी लड़की को अपना दिल नहीं दोंगा लड़की किसी लड़किन दो किसी लड़की की अे याव्योन जोना फिर भरेगा हर हसीन चहरे से अब ये दिल दरेगा हम तो जान देकर यूही मर मिटे थे सुन लो ऐ हसीनो ये हम से अब न होगा ऐसा जखम दिया है जोना फिर भरेगा हर हसीन चहरे से अब ये दिल दरेगा हम तो जान देकर यूही मर मिटे थे सुन लो ऐ हसीनो ये हमसे अब नहोगा, ऐसा जखम दिया है रसीले होट, छलकते गाल, मस्तानी चाल, बुरा कर्दे हाल पलक पड़के, के दिल धड़के, उमर की उठान, कड़कती कमान खातिल अदा, सालिम हया, मेरे खुदा, मेरे खुदा शोला बदन, दहका चमन, मगर यारो हम तो चान देकर, यू ही मर मिठे थे सुन लो ऐ हसीनो, ये हमसे अब नहोगा, ऐसा जखम दिया है रसीले होंट, छलते का, मस्ता मिचा बुरा करते हा, पना थड़के, आएं किफिल थड़के उमर की उठान, कड़कती कमान, कातिल अदा सालिम भया, मेरे खुदा, ओ मेरे खुदा तो जो कहे ततारों में तुझे लेकर चलू तो जो कहे तो कदमों में उन्हें लाडाल दू सीने से लगा के ये बटन कर दो गुलाबी चहरा चूम करके मैं बना दू आफ़ता भी हे, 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 ला-ला-ला-ला हम तो जान देकर तुम पे मर मिटे हैं कौन प्यार तुमसे इतना करेगा ऐसा जखम दिया है जो ना फिर भरेगा हल हसी में चहरे से अब ये दिल जरेगा ऐसा जखम दिया है आया हूँ यारो दिल अपन लेके आखों में चहरा किसी का लेके कोई न कोई मेरा भी होगा यहीं पे कहीं प्रह्ती हुगा यहीं पें कहीं चंपल यही हूगा यहीं पे कहीं जोन शुक कैनल विश्कूट और ये ब्रेट का पाकिट और कुछ चाहिए जी ने कितने हो रहे पंदरा रुपी है फरीदा बेट ये रोईत कुमार तुमारे उपर के इफलेट में रहता है सारा दिन चिलाता रहता है ते सुनके तुमारे कान नहीं पक जाते है सेट जी वो रियास करता है उसकी लगन है मुझे उससे कोई परिशानी नहीं होती है अरे वो प्रकाश क्या सुबा सुबा हिसाब लगा रहे हो चलो चाय भाई नहीं पीनी है क्या क्या बताओ मूल्चन भाई तीन मैने का हिसाब बाकिए ये रोईत कुमार का कपड़े तो नह नहीं नहीं सिलाता है लेकिन जिलाई के पैसे का पता ही नहीं है अरे उदार तो हमेरा भी इतना चड़ गया इतना चड़ गया किसको बतावे अरे ओ कनया हो चावे पीते चल भाई चाट कर अरे मस्त बहारों का मैं आशिक मैं यह सब कसूर तेरा है तुद रहता है वो गहरत के पीछे के कमरे में और इतना बड़ा घर दे दिया किराय पे वो गवये को अभी तक किराय नहीं मिलाय नहीं अरे नहीं मिलाय तो मिल जाएगा आदमी मस्त है कैसे रोईत हलो गुड मॉर गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग बेटे गुड मॉर्निंग अरे कासम इदर हां हां अभी यह वह बहुत भूख लगी है क्या लाओ दो फ्राइंडा हां चार टोस्ट पटर जैम और एक स्पेशल चाई अब बिल मिस्टर रोहित कुमार ओहो जंशे सेट साहिब जी साह ऩ dites खीड़ेसे क्या कि आपका दो मैनिंग बना बहुत आच पहली है टीटीस आ दे रहता हूं फिर भी तीन की एक दिन का बस पहले में भावा को भी टोपी पहना रहा है और क्या अरे रोएड मेरी नजरें सिर्फ एक लड़की पूर थे कि आखे थी उसकी क्या चेहरा था उसका सुभान अल्ला सुभान अल्ला और बस प्रोग्राम खत्म हुआ और पता नहीं कहां चली गई का नहीं आजी वह लड़की अगर मेरी जिंदगी में आ जाए तो मैं ऐसे गाने बनाऊंगा ऐसे गाने बनाऊंगा कि दुनिया देखती जाएगी यह सबने तो सभी देखते हैं रोहित कुमार लेकिन हर कोई थोड़ा किशर कुमार बन जाता है यह मुल्चन तू आटे दाल का भाव जानने वाला कलाकार की कदर क्या जाने देखना एक दिन अपना यह रोहित कुमार हिंदुस्तान का सबसे बड़ा गायक बनेग अब सब्सक्राइब करें और देख मेरा को शाम के शोकी कमाई किन रहा है कम से कम पचास साथ हजार रुपर बनाया होंगे उसने कल के शोकी और हमें एक पैसा भी नहीं साल महरा साब नया साल मुबारक हो नया साल में क्या खास बात है वही दिन वही राते हैं पैसे कल का शो बहुत शांदार रहा नहीं चीक थीक था यह देगी कितने पैसे कमा आप तो सब लोग मेरा गाना सुने तो यहां आते हैं उसी के तो कमाई है यह सब मिस्टर रोहित कुमार तुम्हारी दो तस्वीरें क्या लगा दिए कि तुम अपने आप को स्टार समझे लगे आरी स्टार सर मैं तुम्हें तो मेरा शुक्र गुजार होना चाहिए कि मैंने रिस्क लेकर के तुम्हें इतनी बड़ी गैद्री में गाने का मौका दिया वरना तुम जैसे पर्टीचर आर्टिस्ट हारमूलियम लेकर के सलकों पक गाते फिरते हैं और कोई दो कोड़ी भी नहीं देता है इसान फ्रामोश हाई यह क्या बतमीजी है तुम्हें गाना गाने आते हो लड़के उस आंख लड़ाने के लिए नहीं सर मैं आंकिंग लड़ा था सर मैं तो सर्फ उसको अ आपको डाउड पड़ी अरे नहीं मैरा साब की डांट खाय बगर मैरा पेट नहीं भरता है हाँ बुलियो मैं आपसे गाना सिखना चाहती हूं मुझसे देखे आपका गाना सुने के बाद मैं भागल हो गई हूं मैं और कुछ सोच ही नहीं सकती हूं I mean crazy पता है आपका शो देखने के बाद मैं सारी रात नहीं सो सकी वह गाना मेरी कानों में गुश्टा रहा आप जानती है कि शो के बाद मैं भी रात बर सो नहीं पाया क्यों कि एक नई धुन ने मुझे रात बर जगाय रखा अबसू नहीं अबसू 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 राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जिगल तोनों घायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया कितना खूबसुरत गाना है सो रोमैंटिक मुझे ऐसे गाने गाने है नौशास्तिसंगीत आप मुझे ऐसे गाने सिखाए ना प्लीज मैं बहुत मेनाद करूंगी नो प्रब्लम ग्रेट वाव प्रब्लम ग्रेट वाव राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जीकर दोनों खायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जीकर दोनों खायल हुए तीरे नजर दिल के पार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया राजा कोरानी से प्यार हो गया हो राहो से राहे बाहो से बाहे मिलके भी मिलती नहीं होता है अकसर अर्मा की कलिया खिलके भी खिलती नहीं है फिर भी न जाने क्यों नहीं माने फिर भी न जाने क्यों नहीं माने दिवानों दिल बेकरार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया रानी को देखो नजरे मिली तो आखे चुराने लगी हो करती भी क्या वो सर को छुपा की पंजना घुमानी लगी राजा ने ऐसा जादू चलाया ना करते करते इकरार हो गया राजा कुरानी से प्यार हो गया पहली नजर में पहला प्यार हो गया दिल जी गर दोनों घाय हुए तिरे नजर दिल के पार हो गया के रहन हम लोग शादे क्यों नहीं कल लेते हैं क्या आम सीरियस मैंने इसके बार में कभी सोचा नहीं है मैंने तो सिर्फ एक चीज के बार में सोचा है क्या मेरा करिया मेरा संगीत मैं इस देश की नमर वन सिंगर बना चाहते हूं वो तो जारा मुश्किल है क्यों क्यों कि वो जगा तो कबसे मेरे लिए बुक्त है किरन हम दोनों का एक ही सपना है इससे इची बात और क्या हो सकती है हमारी एक ही मंजल है हम दोनों मां साथ पहुंचेगे बोलो तुम मुझसे शादी करोगी आरे यह बता यह कैसे आना हुआ पिताजी एक बहुत मशूर गायक है तो आप गायक है सर एक्चुली मैं एक composer हूं मैं अपने गाने खुद ही गाता हूं खुद ही बनाता हूं शास्त्री संगेत नो नो क्लासकल व्लासकल नहीं में तो हलके-पुलके गीत गाता हूँ घलके-फुलके इतने हलके आप समझे नहीं जाईए मैं वह गीता पटाहू जो दिल को लभाते हैं यह गौन और पर अप फिल्लाल तो मैं एक होटल में गाना रहां होटल में गाना मेरे ख्याल से होटल में गाना तो ऐसे है जैसे कटोरा लेके भीक मांगना गले में पेटी लटका है इधर उदर घूमना किसी ने दस डाल दी किसी ने पाच किसी ने कुछ बस बहुत हो गया मैं अपना यह करियर डिसकस करने नहीं आये था तो किस लिए आये थे आप किरन मैं जा रहा हूँ रोहिद रुक जाओ रोहिद मेरी बात तो सुनो रोहिद मैंने रोहिद को यह इसलिए नहीं बुलाय था कि आप उसकी बेज़द्टी करें तुम मुझे मुर्क समझती हो, पहले ही नेजर में भाब गया था कि तुमने उसे यहां किसले बुलाया था बेवकूफ वाली बाते छोड़ो, तुम्हारी शादी तैय हो चुकी है मैं रोहिद से प्यार करती हूँ सुना, सुना, क्या कह रही है यह देखो, जड़ा सोज समझ कर बात करो किरण, ऐसा नहीं होता परसों की शिक्षा सारी विध्या अपने सारी आदश बुला के रख दिया इसने अगर आपको मेरी शिक्षा मेरी विध्या पे नाज है तो मेरे फैसले पर भे भरोसा होना चाहिए देखो, मुझे तो वो चालाक लगता है, तुम्हें फसा रहा है तुम अभी ना समझ हो, मैं ना समझ नहीं हूँ मा तो क्या हो तुम, क्या हो मैं एक कलाकार हूँ और वो भी, आप हमारी भावनाव को नहीं समझ सकते मैं नहीं समझ सकता कलाकार है वो सलक्षाप गवया है एक नंबर का हवारा उससे शादी करने चलिए दो दिनों में आटी धाल के पाउख को पता लग जाएगा फिर रोती हुई आना लेकिन उस वक्त इस घर के दर्वाजे तुम्हारे लिए बंद होगे अच्छा हो जो आपने ये सब कुछ खेय दिया अब मुझे फैसला करने में कोई मुश्कल नहीं होगी मैं रोहित से ही शादी करूंगी किरन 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 अब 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 आज रमेश जी मेरे गाने सुनके एक्टम चक्रा जाएंगे तुम देखना मैं भी चले तुम्हारे साथ मैं दो मेरे में त्यार हो जाओगी लेकिन आज तो मिस्त्री आरा ना नल्टी करने के लिए मैं चलता हूं, ओके बाई थैंक्यू अब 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 लेकिन तुम्हाँ चार माला कैसे चरवाओगी वह भी इस अब यही तुम्हारी पहली रिकॉर्डिंग है और मुझे भी तुम्हारे साथ आना था खुए फील्म की रिकॉर्डिंग थोड़ी है चोड़े से इस्तियार की रिकॉर्डिंग है पिर ने कब लोगों से मिलोगी कब मेरा काम शुरू होगा कुछी मेरो की तो बात है ऐसा था नहीं कि तुम एकदम अच्छ अच्छ कर दो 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 अच्छ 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 कुछ नहीं खाना बना रहे हूं और क्या, चाय पियोगी? क्यों नहीं, बनी हुई है? चार पर्स दिनों से तुम नजर नहीं आई तुम्हार तबीत तो ठीक है न? बिलकुल क्या बात है, कुछ परिशान लग रही हो नहीं तो मैं बिलकुल ठीक हूँ तुम्हारा रियास कैसे चल रहा है? रियास, घर के कामों से फुसति नहीं मिलती, रियास कैसे करूँगी? लेकिन किरन तुम घर के कामों में इस तरह उलजी रहोगी तो तुम्हारे गाने का क्या होगा? दिन में थोड़ा सा वक तो अपने गाने की प्रैक्टिस के लिए निकालो देखो न, अब ए खाना पकाने के बाद सोने को स्कूल से लाना है अरे सोनो को मैं ले आती हूँ हाँ, इसमें क्या है? थैंक्स हाई करन, जरा मेरे नाने का पानी जल्दी तियार कर देना, आज मुझे पाटी में जाना है कैसी पाटी? और एक और खबर सुनो, मैंने अपनी नौकरी छोड़ दी नौकरी छोड़ दी? क्यों? बस उस मोटे मेरा की काफी गालियां सुच चुका था मैं और वैसे भी मुझे जिंदगी में आगे बढ़ना है तुम जानती हो, आज मैं गुलबधन कुमार से मिला कुलबधन कुमार? प्रिंस रिकॉर्ड कमपनी का मालिक पता है कितना मुश्किल है उससे मिलना? मैं तो सीधे उसके ऑफिस में खुझ गया उसको दचार गाने सुनाए मेरी याज बहुत पसंद आई उसको उसने कहा, आज शाम को पाटी है तुम जरूर आना लगता है आज मेरी बात बन जाएगी ये लो जरह स्तिरीगा देना इस पर रोहित मैं भी तुम्हार साँ चलूंगी तुम मैं क्या करोगी? बोर हो जाओगी तुम नहीं मैं बोर नहीं होंगी और सोनू? सोनू को फरिदा सुला देगी ठीक है तुम भी चलो लेकिन कुछ अच्छे कपड़े पेनना ओके? ये लो जल्दी स्तिरीगा देना मुबाराथो गुलबदन कुमार जी जबसे आपके रिकॉर्डिंग कमपणी मैदान में आई है म्यूजिक का सेल ही बढ़ गया है सब माता जी की दया है वह देखो डबल गोल्डिस वामर कॉशिक केरन एक दन ये सब मेरे लिए होगा यह मैंने एककसर पर अपने आवाज रिकॉर्ड की है रोहित मैंने अपनी आवाज एककसर पर रिकॉर्ड की है इसे खुलबदन कुमार को दे दोगी हाँ ठीक है इस ब्किन ईसके सब्सक्राशन के आश्या माने चैसला ह surroundings ओ GREG डिशी सब्सक्रशेशा पर्सक्रशबर स्विलास के चैसी खालब मुझारा कॉर्ड कायई वरक गो commandments सब्सक्राम ऑढ़र्दों कर आई मैरे इस खोत्सक्राशन की आई तो गोल्ड पर गोल्ड मार रहा है अरे पोटो लो भाईच लूजे छाय है आप आप आज कल बच्चे-बच्चे की जबान परकर किसी का नाम है तो वो है अमर जी और कौशिक जी जादू वो जो सर चड़ कर बोले वाँ वाँ एक के बाद एक छे सुपरिट फिल्में दिये ह बोलती बन कर दिये साजी बिल्कुल बन कर दिये यह तो कुछ भी नहीं है आप हमारी आने वाली फिल्म का म्यूजिक सुनिए गलो जी कले गाना रेकॉर्ड किया सजीला सुपर हिट सुपब सर कौन सीवन के लिए आपने हां अमर जी और कौशिक जी यह उभरते हुए कलाक तक बीर क्राइख घॉत भीम था जीम सर लग्सशा कर दोर च Commerce हां 2004 मतना है अई उन्हां जरूरा सप्सक्राइं चल्चाआख किलाई है वह शक आप ह 흡 estimates हु जरूर करनाया है के मीरे यह तवर थे हानों काया है सर दरसल मैं सिर्फ गायक नहीं हूं सर मैंने कुछ गाने भी बनाए है I'm also composer क्या हैं आप composer गुलू जी इस देश में कोई भी composer बन जाता है तुम्हें काम करो Monday मुझे फोन कर देना अगर तुम्हारी आवाज में कुछ दम है तो लाइफ बना दूगा तुम्हारी थांकि सर्फ सर में Monday फोन करके आता है और क्या चाहिए जी जय माता भी हां जी हां जी हां जी तुम मेरा कसट क्यों नहीं दे रहे मैं अब नहीं दे सकता क्यों कि इतनी मुश्किल से तो मेरी आवास सुने के तईयार हो हैं तो तो क्या अब मैं कैसे का सकता है कि मेरी पत्नी की तो तो तुम्हें यह लगता कि मैं अपने आपको दूपर ठूसरी हूं मैंने ऐसा नहीं कहा था तुम्हारा मतलब तो यही था देखो ऐसा तुम बहुत थक गया हूं और मुझे जगड़ा नहीं करना है तो क्या मैं जगड़ा करना चाहरे हूं सोनू सो रहा है मैंने तुमसे सर्फ इतना कहा था कि मेरी गाने के कैसर अमर कौशिक को देदो लेकिन यह बहुत मुश्किल बात थी है ना देखो सबसे पहले तो वह कैसे तुमने मुझे नहीं वह सुनने लाइक है भी या नहीं इतनी मुश्किल से तो वह मुझे सुनने के लिए तेयार हो है अब तुम्हारा कैसे रहने थमा के मैं अपना मौका भी गवा बैठू हूँ कल तक तो तुम्हें मेरी आवास बहुत पसंदी और आज वो किसी को सुनाने लाइक भी नहीं है देखो मेरा मतलब वह नहीं था गाना गाने के लिए रोज रियास करना पड़ता है रियास एक और बहाना आज मैं तुम्हें तुम्हें अच्छी तर समझ गयू रोहित तुम मेरी समझ में नहीं आ रहा है की रोहित ऐसा क्यूं कर रहा है उस ऐसा नहीं करना चीया यह बहुत गलत बात है कि रिख हमारा आ कतम हो गया हम खिलने जाए हाँ लेकिन जल्दी वापस आजाओ जी अच्छा तुम्हें भी तो अपनी जिंदगी बनाने का हक है तुम रोहिच से साफ साफ बात क्यों नहीं करती के तुम यहां क्या कर रहेगी कब से डून रहू मैं तुम्हें मुझे फरीदा से कुछ काम था क्या काम था तुम हुआ मुझे परिशान कर रहे हैं उसे कौन समालेगा मुझे रियरसल पर जाना है मेरे कपड़े का है मेरा नाश्ता कान बनाएगा मैं आ रही हूं और मेरी काने की फायल का है सुपह से डून नहीं मिल रही है इसे में रियास के लिए नीची लेए थी तुम एक काम करो, तुम यहां दिन भर बैटके रियास करना, मैं खाना होटल में खा लोगा, और घर का काम भी मैं कर लोगा, मैंने कब ना कहा रो हिद यह क्या है तुमने? तारे कपड़े खराब करती मेरे दिन बर करते करते था कि यू मैं आगर बना दिया है मुझे किरन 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 हम दोनों का एक ही सपना है इससे अची बात और क्या हो सकते हैं हमारी एक ही मंजल है हम दोनों वहां साथ पहुंचेंगे किरन किरन वह जो एक है ओखईंगा ही है I'm sorry I love you Kiran! Kiran! Hey Kiran, hurry up! जल्दी तरा दखोलो, जल्दी, come on, जल्दी, जल्दी ओके स्वीठाट, आज की तारिक याद रखना, यह वो दूने जो हम हर साल मनाएंगे, जिस दिन का मुझे सालों से इंतिजार था, जिस दिन मेरे करियर की शुरॉत हुई है, आज वो दिन आ गया है, आज अमर कौशेक मेरा गाना सुनते ही दंग रहे गए, पवन चोपरा की नई फिल्म का पहला गाना मैं गा रहा हूँ, रोहित मैं जा रही हूँ, बलके जाते जाते कौशे के मुझे यह भी निकल गया, कि अगर यह गाना अच्छा रिकार्ड होता है, तो सारे गाने मैं गाऊंगा, कल रिकार्डिंग है, चलोगी, रोहित मैंने कहा मैं जा रही कहा यह घर की चाविया है यह राशन काण और इसमहने की बिल मैंने सारे चुक्ता कर दिये बाधे की पस्तुमार आलमारी के अंदर है और यह बिशली का बिल है इस हदे के अंदर बढ़ेना इप denial喔 इare जो दो blinking टिशनल़ के जा रहे हूा मिदेटल यह क्या बात कर रहे हैं आखिर अफिР हम बहुत है तो पर क्या पात में जानेंदौ एकिन व्हारे हुआ है कुछ बदाव तो सेरी हैं तुम समझते क्यों नहीं क्रें वह पर हम दो साहिए मैंनली है मुझे कुछ हो गया अरे क्या हो गया तुम्हें मुझे नहीं मालूप अरे कुछ भी तो नहीं हुआ है यह सिर्फ तुम्हारा वैम है प्लीज प्लीज लेट मीगो मुझे अपनी सिंदगी बनानी है कि रन यही तो है तुम्हारी सिंदगी नहीं यह तुम्हारी सिंदगी है स और सोनू, तुम उससे कैसे छोड़के जा सकती हूँ, I love him, वो, वो मेरे बगर ही ठीक है, ओ God मुझे यकीन ही आ रहा है, किरन, किरन, किरन तुम मिरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो, आज जो मुझे अपनी जिंदगी का सबसे सुरहरा मौका मिला है, तुम मुझे छोड़के जा र कोचिंगे, तुम में लगता है कि मैं तुम्हें सिंगर बनने से रोकने की कोशिश कर रहा हूँ, देखो किरन, तुम सिंगर बनने की तमना रखती होगी, लेकिन अगर तुम चाहते हो, कि मैं तुमानी जूटी तारीफ करो, तो वो मैं नहीं कर सकता, लुक, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, मैं उससे मैं पता नहीं क्या क्या बोल गया, मैं मानता हूँ कि गलते दोने तरह से होई हैं, लेकिन इस पर कोई घर नहीं छोड़ देता हैं, है न, okay, देखो, हम अपनी गलतियां सुदा सकते हैं, चलो, अंदर आओ, come on, तुम अभी अपने जित प्राड़ी ओ, बिल्कुल अपने माबाप की तरह, मेरे माबाप को बीच में मतलाओ, क्यों नहीं, जो खामिया उन में वो तुम में भी है, तुम उनको ताने देना बन करोगी हैं, नहीं, खुद तो वो जिंदेगी में कुछ खास कर नहीं पाए, और दूसरों की कामयावी से जलते हैं, तो तुम ही यह लगता कि मैं तुम्हारी कामयावी से जलती हूँ, हाँ, बहुत-बहुत शुक्रिया, मैं ये बात कभी नहीं भूलूँगी, और अगर मुझ में कुछ कमी है, तो जिंदेगी अब तुम्हारे ताने सुने के बज़ा मैं अकेले ही उनका सामना करूगी मुझ से क्यों? क्योंकि आदे से ज्यादा वक्त वो तुम्हारे साथ गुजारती थी, और जाहरे इस बीच तुम दोनों ने मिलकर, मेरी कमजोरियों के बारे में काफी बातचीत की होगी अब वो सब बाते भूल जाओ, किरन घर छोड़के चली गई है, हमें कुछ करना चाहिए हमें नहीं मुझे, जो कुछ करना मैं खुद कर लूँगा रोहिद, कम से कम आप तो समझने की कोशिश करो, किरन बहुत दुखी है और बात यह है कि वो बात यह है कि पिछले छे सालों से मैं पागलो की तरह कोशिश कर रहा हूं कि कोई मुझे कंपनी कोई मुझे डेटर मुझे एक मौका दे ताकि मेरा कडिया शुरू हो, मेरी जिंदगी शुरू हो आज 6 साल के बाद, अमर कॉसिंग मुझे कहते हैं कि मैं उनका अगला गाना गा रहा हूं मैं फॉरन टैक्सी पगड़ता हूं, घर आता हूं, ताकि मैं अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी उसके साथ बाट सकूं और वो मुझे कहते है कि वो घर चोड़ कर जा रही है, क्या मतलब है इसका यही, कि वो तुम्हारी जिंदगी के सबसे बड़ी खुशी नहीं बाट सकी तुम्हारी जिंदगी रोहिद वाह, तुम्हारा जवाब नहीं परीदा, तुम अपने शोहर से खुश नहीं थी, और वो तुमें छोड़के चले गए, इसका मतलब यह नहीं कि हर पत्नी बने पती से खुश नहीं है मैं यहाँ अपने शोहर के बारे में बात करने नहीं आया हूँ, मुझे किरन की फिकर है तो यह फिकर आप अपने घर में जाके भी कर सकती है, जाती है, मगर इतना जरूर कहके जाओंगे, कि तुम किरन को कभी समझ ही नहीं पाए, वो कोई मामूली लड़की नहीं है जो घर में फरनिचर बनके पड़ी रहे, उसके भी कुछ सपने थे, एक लड़की का इस तरह घर चोड़के जाना बड़ी हिम्मत की बात होती है, रोएद, और अपने बच्चे को भी सारा छोड़के चले जाना और भी हिम्मत की बात होती है, यह ना? डाड़ी, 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 आप यहां क्यू सो रहे हैं? क्या? और ममी का हैं? ओ गाड़, शिट बताएए न, ममी का हैं? क्या टाइम क्या हो रहा है? चोटा काटा साथ पर बड़ा काटा तीन पर लेटो जांगा मैं, रिकॉर्डिंग पर जाना है मझे बताएए ना, डाड़ी, बताएए ना, ममी का हैं? एक मिनट, एक मिनट ममी चाची के यहां कहीं है? कौन से चाची? वो पुना ओली चाची पुना में तो रत्ना मौसी रहती हैं रत्ना मौसी के यहां कहीं है? लेकिन वो वापस कब आएँगी? बहुत जल्दी बहुत जल्दी आ जाएँगी वो बस तीन-चार दिन में चलो अब मुझे तयार होना है का कौत marks लेकिन मुझे स्कूल के लिए कौन तयार करेगा? मैं तयार करुगा बेटा dispare क्सवी और अभशी दो क्लेष का और मेरा स्कूल कोन भरेगा? मैं भरूगा या בעबा मैं लेगा जाओंगा और मैं नाश्ता नाश्ते में तुम क्या खाता है दो हंडे का ओमलेट दो स्मक्खान और बॉनवीटा अहा वरी गुड यह थोड़ी कुतमीर और अब प्याज तुमने मेरे हाथ कॉमलेट कभी खाया नहीं आज खाके देखना एकदम जूमते रह जाओगे अँठाब है अपैंcciones según सब्सक्राइब हो अलवनिक्रा ट्रॉल्डौ गह ठाचाँ आरें छोटी बिलकुल फस्सक्राश guys मझार ना यstad मझारण अब यह देखो एक इंग शसरकी कर रही 사acji हिसे अब यह देखना के मैं एक यह एक और 2 अंड़े कैसे दूरथा और겠지만 यह अंडा को जादे कम दो निकला को बात ने को बात ने को बात को बात हर वेए जाखा साफ है एह जुटल साफ है इंसाम जाना ही है जय करें। आप जो और यह साधी जीज tree प्याले में लेकर फेटती थी अरे मम्मी को क्या मालूम प्याले में फेटों या फ्राइंक पहन में ओमलेट होता है बस तुम खा कर लेखना इसके बाद मैं तुम्हें स्कूर्च वडने वाला हूं और आज आज मेरे पहले फिल्म के गाने की रिकॉर्डिंग है आज के बाद आउच आउच आपको तो कुछ भी नहीं आता कमान फास्ट चलो गो फास्ट गो जल्दी अर जाओ मुझे लेने कॉन आएगा मैं आओंगा अब कहां पर खड़े रहेंगे मैं इस पेर के निचे ठेरूगा ओके चलो अब जाओ अगर आप नहीं आए तो जब मैं कह रहा हू होगी मैं टाइम पर आऊँगा लेकिन अगर देर हो गई तो अगर देर हो गई तो तो तुम इस पेड़ के पास रुखना ओके और मेरा इंतजार करना चलो अब जाओ जली जाओ कम आउन सुनील तुमारा स्कूल कृते मुझे बंद होता है पाता नहीं शेह एक्स्क्यूज मी जी जुनियर स्कूल कृते मुझे खतम होता है मैं उस बच्चे का डाड़ी हूँ तो बच्चे थांक्यू थांक्यू सो मुँच सुरी सर मैं थोड़ा लेट हो गया यह वक्त है आपके आने का गाना रेकॉर्ड हुआ नहीं और आप स्टार बन गया नहीं सर मैं सरा ट्राफिक में फंस गया था इसलिए वो ठीक है आप अंदर बैटके गाना याद कीजिए तब तक और केसा रेकॉर्ड करते हैं बाब अल आप अधिने काने के बोल दीजिए आओ लाइब बना देते हैं तुम्हारी अ कि नहीं वह सुला बार में फिट हो जाएगा ठीक है ट्राय करता है अ व्यारेडी प्रदीव जी पुतम जी वैसन रिदम सुनाइए तुम अभी तक यहीं हो गया नहीं आज तुम्हारा होगा नहीं जी बेस बढ़ाई थोड़ा बेस बढ़ाई तो फिर कब होगा देखते हैं दो तीन दिन के बाद फोन करते रहना समझें ओके कि अरे बाबा तीसी मिनट तो लेट आया हूं उस पर इतना घुस्सा आपने आप टाइम पर आएंगे अलेकि मुझे बहुत काम था बिजी था मैं अगर मुझे कोई उठा के ले जा था तो लेकिन कोई उठा के ले तो नहीं गया ना लेकिन अगर उठा के ले जाता तो अच्छा बाबाम सॉरी दससेघर किया चौकां घुशाय के मारी और जाइए टरिकर सिरेने सुनील क्या कर रहा तुम क्या हुआ यह गारी है ना बैट्टी से चलती है इसमें हॉन भी है हेड्लाइट भी चलती है तो अगर आप हमरे लिए ले लेंगे ना तो हम आपको माफ कर देंगे अच्छा अगर मैं नहीं लूँगा तो मुझे कभी माफ नहीं करोगे आपर मम्मी होती होती है ना तो ले लेती पाईट्यत्सक्राइं नःसे ले लिए चलो भी कम आप यॉस्थ पाव किलो दाल और कुछ उरो चय का पैकट लाल यह पीला पीला या नहीं लाल क्यों के मम्मीय आमेसरा लैती थी लाल दो एक साबुन की बट्टी और एक कोकोनट टॉयल मैं एक चॉक्रिट ले लूँ ये लो उपर ले जाओ मगर मेरे सुनने में कुछ आया है सच है क्या मैंने सुनना है कि आपकी पत्नी आपको छोड़कर नहीं ना आपका सोचा देखो ना छोटे बच्चे का ना अपनी इज़त का खयाल वैसे वेवार तो मेरे को भी उसका बिल्कूल पसंद नहीं था जब देखो तब नाक पर गु मैं आपकी राय मैंने पूछी है पूछी मैंने मैं यहां सामान खरीद में आता हूं आपकी फुजूल बगवास होने के लिए नहीं समझे आप समझ गया समझ गया यह लो तुमारा सामन यह माल का हो गया 300 पिछले महीने का साड़े 300 टोटल साड़े 600 अभी उधार देने का कौन साला आपसे उधार मांग रहा है यह लिजा आपके पैसे यह साड़े 500 हैं और सौर रुपे में विजवाराम के लिए उधार देने आए कि जब कैमरे का फ्लेश इंतजार कराए वाकमेन की आवाज लड़ खड़ाए और चलता खिलोना रुक जाए तब जरू करें मनर जी चल्दी ठेक करें थाक्यू शर्मा जी आपने मेरी दोस्कों कोरुस में गाने का चांस दिया अगर कभी कोई लीड पार्ट हुआ तो वो भी आराम सिखा लेगी जरू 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 मनर जी दाड़ी दाड़ी यह देखिये ममी की चिथी यह लीजे ओ यह तो तुम्हारे नाम पर हाँ मेरे नाम पर जल्दी पढ़े देखिये ममी कब आ रही है जोर से पढ़िए हाँ मेरे प्यारे सुनील तुम सोचते होगे कि अचानक ममी कहां चली गई है ना मैं बताती हूं कभी-कभी डैडी चले जाते हैं और ममी को बच्चों को समालना पड़ता है लेकिन कभी-कभी ममी चले जाती है और फिर डैडी बच्चों को समालते है मम्मी को भी दुनिया में कुछ बनना है सुनील और इसलिए मम्मी को घर से दूर जाना पड़ा शायद मम्मी अब तुम्हारे साथ घर में ने रह सके लेकिन तुम हमेशा मम्मी के दिल में रहोगे कि यह मत सोचना कि ममी तुम्हें भूल जाएंगी मैं हमेशा तुम्हारी ममी रहूंगी और हमेशा तुम्हें प्यार करोंगी कि अपना ख्यार लखना और रोज स्कूल से आने कि सुनील सुनील चेहरा गुलावी नजरे शरावी सुल्फों की तावा तावा ये समा अब क्या करें कैसे जिये ए मेरे दिल जाए तो कहा बहुत अच्छा वादना जी वेरी गॉड और रोहेट कॉंसंट्रेट कॉंसंट्रेट ये सर प्रेशन चाहिए मुझे प्रेशन ये सर तभी आवाज में बद गाओ आवाज खोलो चहरा गुलावी नहीं सर सर ये मेरी फाइल है सर मेरे गानों की फाइल डरों नहीं हम तुमारी धुने चुराएंगे नहीं सर मेरा मतलब वो नहीं था आप आप दोगे असलों डावी नजरे शरा बी जुलूफों कि तॉर के आवाज रखे आवाज गलागला कहाना नहीं खाया है क्या चहरा गुलाबी नजरे शराव लाबी चहरा गुलाबी चहरा गुलाबी तदे दाए ये सर चेहरा गुलाबी चेहरा गुलाबी चेहरा गुलाबी कट देखिए आप म्यूजिक डिरेक्टर बनने का खौप छोड़ दीजिए आप अपनी गायकी पर कॉंसेंट्रेट कीजिए इसका बैंड बजाता हूं तुम देखों हाँ पॉमकोर्जन है जहर आगुलाबी गुलाबी गुलाबी चेहर गुलाबी चेहर गुलाबी चलिए ये सब चेहरा गुलाबी नजर शराबी जुल्फों की तौबा तौबा ये समा बाद अच्छे बाद अच्छे बाद अच्छे अब हुआ आपको सूर का अंदाज सर यही तो मैं का रहा हूं सर अर्या तो ठीक से गाईए ना थीक से गाईए जी सर चेहरा गुलाबी नजरे शराबी क्या कर रहा है क्या कर रहा है क्या कर रहा है और अपको समझता आपको अपनी अवकाद में रहिए वरना मैं यहां से नहीं आपको इंडस्ट्री से हुट कर दूगा अरे एक नाइट क्लब में गाने वाला हमको सिखाएगा अमर कौशिक को सिखाएगा के संगीत क्या होता है जी हाँ क्या कहा क्या कहा आपने जी हां मैं आपको संगीत सिखाऊंगा अगर आपे सुनने की हमत है तो यह ना पगाना चेहरा गुलाबी नजरे शराबी जुल्फों की तौबा यह ना पगाना अब यह सुनिए आप लोग मेरे साथ बजाएगे चेहरा गुलाबी नजरे शराबी जुल्फों की तौबा तौबा यह समा अब क्या करें कैसे जीएं एए मेरे दिल जाएं तो जाएं ता चेहरा गुलाबी क्या कर रहो सुनील चलो चुप्चाप खाना खाओ उठाओ चुप्चाप चलो अच्छी यह क्या बकवासा है बहेंगन के भाजी है और बहुत अच्छी है चलो खाओ बिल्कुल अच्छी लगती है पड़ी चाल जीन तुमने भाज हाँ बना है और तूमने पहले भी खाई है यह क्या काला काला मृक्त लो चलो मेरे पेट में डरत होता है बिल्कुल दरत नहीं होता है कि रेट लो को चलो ने वाला बना खाने वो गंदा नहीं कहते है सुनील प्लेट में मत दुखो बत्तमीज चलो खाव भी प्यास निकाल दिया मैंने दाड़ी आप जो चोकलेट आईिस क्रीम लाए ना वो फ्रिज में रखी है हां मैं जानता हूँ वाइस क्रीम लाएँ और वो फ्रिज में रखी है लेकिन वो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी पहले तुम अपना खाना खतम करो डाल खतम करो प्रेच्व अस सुनील कहा जा रह सुनील मुझे बहुत गुसार है मैं तुमसे कह रहा हूँ सुनील अगर वो आइस क्रीम तुमने निकाली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सुनील अगर वो आइस क्रीम तुमने खाई तो बहुत बुरा होगा सुनील अगर वो आईस्क्रीम तुमने खाई तो बहुत बुरा होगा तुम समझ रहा हूँ सुनी अटाप से लिट शोड़ा गुरसी मामी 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 मुझे मामी की पाट जाना है बहुत आगी बत्तमीजी अपने खाना में आइस्क्रीम में कुछ सोजा आइसी भूके I hate you, मैं से कभी बात ने करूँगा I don't care, मैं भी बात ने करूँगा Nonsense सोगा जबाँ लुवल उल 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 इयए झा़ कर्फ लुवल सुचग lon युवल युवլ टुवल कर्ष़ एड़ी ना सोनु I'm sorry I'm also sorry क्या भी मुझे छोड़के चले जाएंगे नहीं सोनु कभी नहीं लेकिन माम्मी तो मुझे छोड़के चली मैं मैं बुरा है लड़का था ना इसी लिए क्या तो मैसा रखता है नहीं सोनु ममी तुमसे बहुत प्यार करती है वो तुम्हारे वज़े से नहीं गई ममी इसलिए गई क्योंकि मैं उनको समझ नहीं पाया मैं चाहता था कि वो वही करें जो और ममीस करती है घर के देखभाल घर समालना लेकिन वो कुछ और करना चाहती थी उन्होंना मझे बहुत समझाने की कोशिश भी की लेकिन मैं मसरूफ था अपने आप में अपनी सिंदगी में और पता है फिर भी वो यहां अतने दिन तक क्यों रुकी क्योंकि वो तुमसे प्यार करती थी सोनू वो तुमारे मज़े से नहीं गई वो मेरे मज़े से गई चलो अब सोजाओ कल से हम दोनों एक नहीं जुन्दिगी शुरू करेंगे में और तू तड़ी हाँ? अपनी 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 सोनू अपनी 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 आपनी अपनी तेज जो ऑपनी जो हम तुम संग है तो पिर क्या हम तू मेरा दिल, तू मेरी जान तू मासून, तू शैतान तू मेरा दिल, तू मेरी जान आला दिल, तू मासून, तू शैतान पाड्यूला मेरी जान यू तो है तू नन्हा सा है मगर गुरू सबका और इसी शरारत से दिल जी गर मैं हूँ सबका कहने को है यू तो हजार कोई मगर तुझसा कहा अकेले हम, अकेले तुम जो हम तुम संग है तो पिर क्या गम तू मेरा दिल, तू मेरी जान तू मासून, तू शैतान बात, तू लाव में देडी मान लो कल जो ये सारी दुनिया साथ मेरा नहीं देगी कौन है फिर मेरी मन्जिल का हम सफर न हूँ डाडी आज लगे कितना हसी अपना जहां अपना समा अकेले हम, अकेले तुम जो हम तुम संग है तो फिर क्या गम तू मेरा दिल, तू मेरी जान तू मासूर, तू शैतान तू मेरा दिल, तू मेरी जान तू मासूर, तू शैतान बात्रू लाव में डाडी बात्रू लाव में डाडी ये ये तू में था, तू में खेलो तू ही तू बिल्कुल बदल गए हूँ राश किरन तू ऐसा देख सकती किरन की बात बंद करो चीक है लेकिन सच बताओ तू में उस क्यार नहीं आती है बिल्कुल नहीं दाडी दाडी ये देखिए ये ये ऐसा मत करो सुनील ये पफु मेरी बार ये रुको पफु मेरी बार ये रुको वरीदा ये बताओ तुम्हे अपने शौर के याद नहीं आती है उनकी तो बात ही कुछ और थी वह साब तो इश्क विश्क करने लगे थे अचा ये से मुझे नहीं वालूम था किससे थी कोई लेला उनकी ओफिस में और मजलो साब तो उससे घर भी लाना चाहते थे क्या बात कर रहे है दाड़ी दाड़ी यह देखिए मैं खड़ा खड़ा नहीं चाहूंगा नहीं सोनू क्या कर रहे हो तुम चलो नीचे उत्रों और फिर क्या हुआ बस मैंने उनसे कह दिया कि आपको जो करना है कीजिए लेकिन ये घर मेरा और मेरे बच्चों का है दाड़ी ये तुमस क्यों सबदोखो सुरु हो गया सुरु क्या हो गया इसको लेजाओ जल्दी बढ़ी पीज कुषने हो गया मैं ऩर धiece दूरी परग दोपल है जरे जरे आंट परग़न न Anda soές हन अरान जरे आपके यई मेंया के वाइसेरी जिए झार रहे लो छίνיות आंट चोड़ो कल की बाते, कल की बात पुरानी, नए रंग में ने कर आई काजी सुगन सुवानी चेस गड़, चेस रेली गड़, थैंक यू श्कुज मेडम, नमस्ते, मेरा नम रविंदर कपूर है मैं आर्थी फिल्म में चीफ एस्टी डिरेक्टर हूँ, अच्छा सुपर बंपर हिट थी, आज तक रॉयल्टी आ रही है, कितने दिन का काम होगा, काम तो एक ही दिन का है, मगर वह, पैसे कितने मिलेंगे, अब पैसे दोहजार और सोरपय कन्वेंस भी दिलादेंगा, फ्लीज, ठीक है, मैं उससे बात करके देख़ु, कोशिच कीजिए, मैं मैं नहीं हो सकती थी, मैं नहीं हो सकती थी, मैंने कुछ गलत किया, करेट, तुम्हारी लाइन थी, क्या आपको अपने डैलोग याद नहीं है, यह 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 बोल पाएगी, सर यह जरूर बोल लेगी, सर आपको सिंपल और इनोसेंट चाहिए थी न, यह जरूर बोल लेगी डैलोग सर, मैंने कहा था न, मुझे अक्टिंग बिलकुल नहीं आती बेगी, डोंट वरे, यह बोलोग, यूद यूद याद कर लेगी, बस अपनी लाइन याद कर लेगे 19 by 3 take 4, action बोलो अंजली मैने क्या ग्लिर किया, नहीं दीपा, तुम्हे यह जीख नहीं किया याद है जब तुम बिमार थी उसे ना खाने का होश था ना पीने का पागलों की तरह उसे तुम्हारी वेखभाल की और तुम एक शाम भी उसका साथ नहीं दे सकती उसे तुम बोरोना कहती हो सच तो यह है तीपा कि तुमने संजु को कभी समझा ही नहीं वो तुमसे बहुत प्यार करता है बहुत ओमाई गॉड इस तूमच यह कुछ भी वकिजा रही है यह कुछ भी वकिजा रही है हवी कॉन मैड काड़िट आम सॉरी सर्थ मैरे तो पहले ही कहा था कि मुझे अक्टिंग बिल्कुल नहीं आती वो तो मेरे फ्रेंड ने मुझे कहा तो मैंने दरसल मैं एक सिंगर बनना चाहती हूं अच्छा तो फिर कागे बताओ जी येस सिंग सम्तिंग तेरे बीना सिंधगी से कोई शिकवा तो नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं शिकवा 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 अमर कौशिक जी से मिलवाया वहां तो आपने हमारी नागी खटवा दी सर वो मेरे सा बत्तमीजी कर रहा थे और वो मुझे लो अमर कौशिक जी बत्तमीजी करेंगे गुलबदान जी आपको मेरे रेखे रोजी हम तो मामूली म्यूजिक कंपनी वाले हैं रेकॉर्ड शापते हैं कसे चापते हैं कोई फिल्म प्रोडिवसर तो है नहीं मैं एक मिनट में हाथा है रोजी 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 एक मिनट एक मिनट मैं आपकी दुने बिक्वा सकता हूं वो क्या है अमर कौशिक जी को नहीं नहीं दुनों की जरुवत परती है मैं आपको एक दुन पर दो दो आजार रुपे दिलवा सकता हूं यह रह मेरा काड़ी यानि धुने मेरी और नाम उनका अरे आपको नाम से क्या करना है नो थैंक यू आप चाहते हैं मैं फिर आपको नोक नीदू और आप मुझे फिर छोड़ के चले जाए हैं सरायंद ऐसा नहीं होगा मैं माफी चाहता हूं मुझे एक मौक और दीजे कभी अलविता ना कहना कभी अलविता ना कहना रोते हस्ते पस यू ही तुम खुन खुन आते रहना यह किरन जी है ना हाँ हाँ वही है रोइट कुमार का बीवी फिलम में बन गई गाना वाना तो पहले से गाती थी अब पब्लिक के लिए नाचना भी शुरू कर दिया यह रखे यह तखे ममे की पिच्च्च लगाया है दाड़ी मुझे ममी की पिच्च्च देख ली है अब मुझे लेकेंक जाएंगे ना बोलिना दाडी है अब मुझे लेकेंचंग Fragen के लुए ना जगे लो! करतो कर दो! हमाब ए अभामितों कैसे देखिंगे है एआ क्या विंगर फोले कैसे छुलैंज इन्हीं भिल्क हीए क्ष़ाए आपक्रित करिषा अभी मुझे मम्मी की लोड़ेखना वाइधि ए चल पांदा इस揍liarin्ज व करियुक्त अब निकाले तुभूया अरे अंदर कहा को से आ रहे हो अंदर किसी को अलाओ नहीं है देखिए इस बच्चे को देखना था इसकी ममी की पिचर कहां से आती है मैनेजर से बात कल लिए हमने तो यह किरन जी का लड़का है जी हां ठीक है आप लोग यहां से दिखिए यह बताओ क्या कर सकते हो मेरे लिए अरे तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूं आस्मान से तारे तोड़कर ला सकता हूं चांद सूरज को जमीन पर उतार सकता हूं जमीन आस्मान एक कर सकता हूं अरे सुईटा क्या हुआ देखो जी सीधा साथा प्यार करना है तो करो यह चान सूरस तारे वाड़ी तोड़ने के जरूरत नहीं है तेरी छहरे भी मुझी प्योड नजल आता है तेरी बातों में भी एकरार नजल आता है तूम तुम तुम तुमारा सड़ावा पेटा वाबस अबर के ले जाओ और साथ साथ में यह इंडिया का टेश्टी केक भी यह जाओ तुमारा का यह जाता है कि अपकी एधा पूरा मिस्स किरन कुमार है आपकी शादी हो चुकी है और आपकी बेटा भी है आप से कह तो बहुत कीजिए बस बहुत हो गए चलो पुछ ये आिठी लिफटें एकर शेजनब एकर शेदाती sagt पकली बुम्मी !!! पकली म्मी !!! द्राइवर काड़ी रो तो द्राइवर तुम जबे ना डाड़ी क्या मम्मी मुझे भूल वाई है नहीं सोनू तो पिर हो रोकी क्यों नहीं उन्हेनों मेंचे बात क्यों नहीं की क्या हम उनसे जाकर मिल सकते हैं नहीं जो नहीं वो सितारा देख रहा हूं जिल मिल चमकता हूं और बहुत दूर हूं मम्मी अब उस तारे की तरह है जिससे सब देख सकते हैं चाह सकते हैं लेकिन पास कोई पहुंच नहीं सकता हूं जलो घर चलते हैं पिरना मेरी मम्म जंगल में जाती है वदह न उनको इतना मोटा आदमी मिलता है फिरना मेरी मम्मी उसको बहुत मारती है चलो सुनी इलो पर जाओ दाडी प्लीज एक मिनिट पिर एक फिरो आता है और मेरे ममी के साथ गाना गाता है मेरी ममी पता है बहुत खुबसूरत है तेरे ममी से भी ज्यादा वह खुबसूरत तो है लेकिन उससे ज्यादा जिर्दी है तू उसके पास ज्यादा तूले उसको मना उसको ले आ नए नए अभी जाओंगा तो ऐसे लगेगा बहुत बड़ी स्टार बन गई तो मैं चोड़ यार वैसे भी वो मझे छोड़ के गई थी मैं उसे छोड़के नहीं क्या था उसे आने तो वह आएगी यार तू भी बहुत जिद्धी है थम्जा फिनिश मुल्चन यह मुल्चन क्या है दो थम्जा देना यार बंद हो गया बंद कर अरे बंद हो गया तो खोल देना यार तो रात पर तेरी दुकान खुला रखूं क्या है बहुत पिने का शोक है तो वो नुकड पे दुकाने उदर से ले के आ तो तु जाके लेके आरा तेरे बापका नो क्रूंँ न एक सोड उया अन्पड गवार मैं एन्पड उयुकिता पलता है अपने बेटें के सामने बेट के दारू पीता है एरे अपनी बीबी को समाल नहीं पाया उपर से मेरे प्रेश्णिंपांट निकरता है तून क्या बोला मेरी मीधे के बाले में हां डाला चोड़े आरे तरा मुझ तर्णा लोगहामें नहीं जाजा घर जा तुब एक रमाल आजमी है कैसे लोगों से मुझ लगता है पागल कहें का चल ढूं कर से अरे नहीं यार मुड़ा फोगया मेरा चलो गर चलो पिसथा मेरा चलो तो तुमको हा उं कंवा यंकी डूडल वेण हो टूडल मैं तो गिर गया है छलो थोड़ी तरी तरी पेटते हैं डादी आप रम क्यों पीते है तुमें क्या मालूम रम क्या होता है मुझे साब पता है रम यान शराब एक दिन एक आदमी शराब पिक के हमारे स्कूल के गेट के उपर आया था सारे बच्चे उसको छेड़े तो उसका मज़ा कुड़ा रहते और उसके पर पत्थर भी मार रहते मैंने चाहता कि आपका कोई मज़ा कुड़ाए तुम मुझे इतना प्यार करते हो मैं भी तुम्हें बहुत प्यार करता हूं दुनिया में सबसे ज्यादा तो अगर आप हमें प्यार कर दो तो आप शराब पीना बंद कर दीगे ओके आज से मैं शराब नहीं प्योंगा ओके है कम आन स्माइल स्माइल डाडी लव यू आप डाडी वो देविन है न मोटा हमारी क्लास में सब को बुली करता है तो तो कलना उसने प्रकाष का लॉंच बॉक्स ले लिया तो मैंने सीड़ा जाकि टीचर से कम्लीन क्या अरे टीचर को क्या कम्लीन कर रहे हो पेट में दो घुसे मारो ठीक हो जाएगा क्या करोगे पेट में दो घुसे मारूंगा कमान अगिव डाडी यह बेखागा जा मैं तुमें लेने होंगा ओके रोहित मैं यहाज़ गुजर रही थी तो तुम दोनों को देखा सोलू काभी खुश निज़र आ रहा है बैर असल कई बर मैंने सोचा कि मैं तुमें फोन कर लूँ लेकिन फिर सोचा शायद खुदा के मिलों तु ठीक रहेगा कैसे हो हाँ ठीक हो कोई खास परिशानी नहीं और तुम कैसी हो कि मुई जहूर बन्हीं सोचा क्वाओर मैं भल्ष नहीं क्या दिए कि मुई प्राइब बना कैसी मुई जए ही तुम कैसी है कि मुई है क्यूर एदर लुच़ क्या तुम क्या फुम आपको मम्मी की आदारी है चलो सोजा गुटनाइट डाड़ी आ लाव यू आ लाव यू आ लाव यू तू दिल कहता है चल उन से मिल उठते है कदम रुख जाते है दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते है दिल कहता है चल उन से मिल उठते हैं कदम रुख जाते हैं दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं दिल को कभी समझाते है 15 जासरें कभी समझाते लाव यू हम दोरी बसलिएफक के दिल कम से मिल आते हैं हम दोका सब्सके ए Kings 6 लं मंदसब दिल को कल दो कि हम दोक particular दो आक जो 하루 to आ, आती है हम क्रहा हाचirmatten हम जब से है जुदा ए मेरे हम नशीर यूँ देखो तो मेरे दामन में क्या नहीं दौलत का चांद है शोहरत की चांदनी मगर तुम्हें खोके लगे है मुझे ऐसा कि तुम नहीं तो कुछ भी नहीं तुम क्या जानो अब हम कितना दिल ही दिल में पच्चताते हैं हम दिल को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं कर द समय तुम पच्चताते हैं तुम पच्चताते हैं कि अच्चताते हैं तुम क्यां खोके विल का जानो दो कुम वो दिन थे क्या हसी दोनों थे साथ में और वाहें आपकी थी मेरे हाथ में तुम ही तुम थे सनम मेरे दिन रात में पर इतनी बुलंदी पे तुम हो मेरी जान आये न दामन अब हाथ में पाना तुमको मुम्किन ही नहीं सोचे भी तो हम खबराते हैं दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं दिल तहता है चल उन से मिल उठते हैं पडम रुक जाते हैं पड़े पड़े दो रूक जाते हैं कनयाजी कर दोड़े पूब अगल आज है कनयाजी कि यह देखिए पड़िए इसमें इसमें किसका नाम लिखा एक और फिल्म ड्रेटर पावन मलोतरा वो ही ना जिस ने चाहट फिल्म बनाई थी अरे उसने अपनी नई फिल्म के लिए मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था परीदा पावन मलोतरा मेरे कंदे पर हाथ रखे कहा कि तुझे सा गुणी आदमी कहा ता आ मुलचंद यह देख कुछ समझा हाँ समझा समझा अभी तेरे को पैसा मिल गया ने मेरा पैसा कभी देगा अरे जम शेट सेट पैसा भी नहीं मिला है अभी सरफ कॉंट्राइक साइन हुआ है पैसा भी बहुत जल्दी मिल जाएगा इसी खुशी में आप सब को चाय बला दीज तो दाड़ी आप सबसे बड़ी म्यूसिच डिरेक्टर बनेंगे वो तो हम बनेंगे और सबसे पहले तुम जानते हम क्या करेंगे क्या तुमारी बड़्दे आरी ना उसके लिए मैं सप्राइज गिफ लाने वाले हैं सची हां वह कैसे बताएं इससप्राइज मुझे तुमी रोहित कुमार जी कहां रहते है मैं रोहित कुमार हूं किरन में सबनें भेजा है मम्मी की गाड़ी यह देखो मेरे मम्मी की गाड़ी क्या लिखा है किरन का खत है वो सोनो की सालगेरा वो अपने घर में मनाना चाहती है और हमें वहां बलाया है तुम जाओगे न तुम्हें जाना चाहिए रुए मेम साब से कह दीजे हम लोग आएंगे लेकिन गाड़ी पेशने की जुरूत नहीं है कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए अज़िए कि अज़िए में लेव शुनों शैटानी मत करना और सबसे तंबी से बात करना समझे कि अज़िए तुम सुनों मैं क्या बोल रहा है और कोई कुछ खाने के लिए दे तो एक दम से हा मत बोल देना पहले ना बोलना और बाद में थैंकी बोलना किरन सोनु आया क्या सोनु माम्मी सोनु सोनु हलो किरन हाई हम लोग को आने में देर तो नहीं हो गई नहीं कोई बात नहीं असान में मुझे लग रहा था शाय तुम लोग नहीं आऊँगे नहीं ऐसे कैसा माडम थांक्यू किरन केक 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 हम किरन हिवार्डे नहीं आप्यू है आप्यू आप्यू आप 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 परिचे नहीं करा है, मेरी पत्नी लाजवन्ती, और यह मिसस्स तोलारा, नमस्ते खेटिंग और चीटिंग कर रहा है। वह फ्रस्तिंग नहीं और यहार आए चीटिंग घिसे डिल अप्वल कं प्रश्टी में थे यह अखिला, शौद दिया। अग्यार अप्व खालारा निर्शो के साथ में बच्चा बन जाती हैं। वह तो तुम हमीशा को से थी नेवर कभी नहीं सोनो अभी भी चीटिंग कर रहा है बिलकुल तुम्हारी तरह बहुत खूपसरा लग रही है हां और रेली थैंक यू अरे किरन बेटी जरह इधर तो आओ किरन तुम यहां और लोगों से भी मिलोगी और भी में मानाय हुए है यह उसके साथ बेहुदा तमाशा देखने के लिए सब को बलाया है पिता जी अगर आप इस तरह की बाते करेंगे तो मैं पार्टे छोड़के चली जाओंगे देखो तुम्हें अपने स्टेटस के बारे म करना है क्या नहीं करना है हलो तुम बस इस वक्तुतसे दूर और भी महाना को... रहाम बैल जी मुबारक को castle it क्या बात है क्या नहीं कुछ नहीं मुआ है शाइद मेरा यान ऊनको पसंद नहीं आया है मुझे सिर्फ सोनो को पेज़ना चाहिए था लेकिन क्यों मैं चाहते थे कि तुम यहा हो मैं चाहते थे कि सोनो के सलगर हम सब साथ मिलके मनाए कितने प्याव और मैनत समय नहीं सारा अंसाम किया और यह लोग अभी सारा मूट खराब करती है मेरा अच्छा हुआ अच्छा हुआ अब थोड़ी देर ममे की पास बैठो मेरा बच्छा अरे यह क्या हुआ अरे ममी मैं स्लाइट पे खेल ला था और मैं वहांसे गिर गया पता है बहुत खुन आया बहुत इसमें टाके भी लगे हाँ आट टाके लगें लेकिन ही हुआ कैसे दरहसल गलती मेरी थी मैंने ध्यान नहीं दिया और यह भी मेरी बात नहीं सुनना था भगवान का शुकर है उसकी आख बच गई वरना मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाता और ममा मैं रोया भी नहीं अच्छा यॉर प्रेव बॉई ममा चली न मुझे आपका गर देखना है चलो तुम भी याओ नहीं तुम लग जाओ अच्छा थैंक्यों फिर मिलते हैं अच्छा जी नमस्तर जी नमस्कार तो खाना वाना का केक वेक सब जी शुक्रिया बस जी नहीं अभी मैं और खाऊंगा तो बंगला देखा जी यहां बहुत बड़ा है यहां से लेक उस बीच तक है पूरा पीछे स्वीमिंग पूल भी है अच्छा दस लाग खर्चा आया क्या बात क्या बात तो जाना वजाना वैसे ही चल रहा होटल में जी दरसल जह माता दी जह माता दी बेटे का जनम दिन मुबारक हो भाई हम आपसे बहुत नाराज हैं बहुत नाराज हैं इन से भाई सुनिए यह भी कोई बात हुई इतनी बड़ी फिल्म साइन की और हमें बताया थक नहीं आजी आपके चर्चे तो सारी फिल्म इंडस्ट इसको भी कभी कभी याद कर लिया कीजिए कोई बात नहीं जी लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा मुजिक राइट्स हमें ही मिलने चाहिए जो मचा देंगे जी दोनों मिलकर हम लोग जरूर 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 पई माता जी की बड़ी कृपा है आप पर देखियो ना आपकी फैमिली में हेरोईन भी है म्यूजिक डिरेक्टर और पह जिसात है यूजिए पैशे पैसा है फिल्म सब्सकुर्र जाएंगी और मिल झाएगी लेकिन यह बात country सोच समझ के तो यहांगे इताई मैं टृव बत़раф तो मенने बंद कर दी वाववावाव वावाव माता जी की क पाहे बाई कोके को ले देना खोल रिंग पीएंगे वाद जी है आज कल तो आप हमारी तरफ देखते ही नहीं है अजी नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है जी बलके हम तो आभी की बाते कर रहे थे जी चड़ता सितार है उनके साथ रोहित कुमार सिंगर एंड कंपोजर टू इन मुबारको आपको भी फिल्म मिल गई यह एक बास समझ में नहीं आती है यह फिल्म इनको मिल कैसे गई शायद इसलिए क्योंकि आज भी इस इंडेस्ट्री में ऐसे लोग हैं जो इंसान के काम को देखते हैं उसके नाम को नहीं अच्छा मैं यह मानता हूं कि हर कामियाब आ लग है यहां एक आदमी के पीछे कामियाब वारत का हाथ है क्या मतलब आपका भाई जिसकी भी खूब्सूरत हो जवान हो काम्याब हो वह अपने पती के लिए इतना भी नहीं कर सकती है बिलकुल कर सकती है जा बख्वास कर रहें अप लोग अरे तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे सडेवे गाने सुनकर पवन मोलोतरा ने तुमको ये फिल्म दिये, ये फिल्म हमारी थी, हम दोनों की अमर कॉशिक की, और तुम्हारी बीवी की वजे से ये फिल्म मिली है तुम्हें, यकीन नहीं आता, अरे सब जानते हैं, आए तोल राम जी, आए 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 जोड़े ना पाइए इन्होंने बहुत यह गाने बनाए इस फिल्म के लिए आपने हमको साइन किया था हमको हा वह किया था लेकिन लेकिन इनकी बीवी के कहने पर आपने हमें निकाल भेका करें उन्होंने मुझे तुना तुमने मिस्टर रोहित तुमा टुईनवाद अए भया होता है करना पड़ता है इंड़स्टि में साब चलता है खुबशुरत बीवी हो तो उसका वी स्थेवाल करते हैं लोग राइट करें अरे प्रेंशियम करते हैं अरे तुम लोग हां पहले तो उनको कुछ भी बनाना नहीं आता था अंडा भी बनाना नहीं आता था अब तो थोड़ा थोड़ा शीख गए आलू की भाजी बना लेते हैं आलू की यहां लेकि कभी-कभी हल्दी जाता हो जाती है तो चलता है अरे रोहत आओ सुनील तुम नीचे जा हैbert मैं इसको मैंने कहा तुम नीचे आ को क्या है यह ओर और तो कि नीचे मेरा अंतजार करना क्या तुमने पवद्मलमो कहांता है सिति है कि आमर कौशिक को हटा के मुझे मिस रृट्ट रेकौ यह-स्यर मुझ तो उ liberti तुमने बात की थी या नहीं मैंनी बात का जवाब दो किरण क्यों कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहते थी नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी मदद मुझे किसी की मदद दूरत नहीं है तुम क्या समझती हो तुम्हारी सफारिश के बगर मैं कुछ बन नहीं पाऊंगा यह बात नहीं है यह तुम यह साबत करना चाहते हो कि आज तुम इ लेकिन तुमने सब बिकाड़ दिया अब सारी फिल्मटिस यही कहेगी कि साल आपनी बीवी के सारे काम्याब हुआ है मेरी काम्याबी कभी मेरी नहीं मानी जाएगी अब मैं यह फिल्म नहीं कर सकता रोहित तुम पावन मरोदा से कह देना कि मैं यह फिल्म हर्गिस नहीं करूगा पागल मत बनो रोहित पावनची को तुम्हारा काम अच्छा लगा इसलिए उन्हें देमें साइन किया है मैंने उनके साथ कोई जबर्दसी नहीं की और अगर दोचाल लोग बगवास कह भी दे तो फर्क क्या पड़ता है मैं तुम्हारी पत्नी हूँ अगर मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगी तो और कौन करेगा अच्छा जब चाहा छोड़ दिया जब चाहा मदद करने आ गए तुम मेरी मदद नहीं करना चाहती है तुम दुनिया को ये दिखाना चाहती हो कि तुम कितनी महान हो और मैं तुम्हारे सामने कुछ भी नहीं और मुझसे अलग रहकर भी तुम्हें मेरे बारे में कितनी फिकर है कि ये त nelle में बुरा सामद करने कि कोशिश की है हमेशा मुझे समझने की दरूरती क्या है ना में तुम्हें समझना चाहता हूं और ना में कभी मिलना चाहता हूं और आज के बाल तुम्ही मुझसे मिलने की कोश्ष्ष मत करना है कर दिए भूचय डिए रिए बूचय रिए किर Trad रोल किर这里 रहा हा कर रूचय वोचय पादर किर रूचय वि franch Đéfड all जान कैसे आया यह देखें मेरे बहुते प्रेजन्स मम्मी ने बेट जाए और यह देखें मेलिटरी जीप यह जब भी टकराती है आपने आप घूम जाती है वाँ दाड़ी यह देखें रिमोर्ट कांट्रोल कार डाड़ी हम ममी के घर पे क्यों नहीं जाके रह सकते हैं क्यों तुम्हें यह पसंद नहीं अच्छा है मगर संगर था अच्छा ए इतना अच्छा है उनके पास थो तीन तीन टीवी है और हमारे पास और एक भी नहीं तो कल पाटी में ममी ने तुमसे क्या का कहा कि उमुझे बहुत प्यार करती है और तुमने मैंने का क्यों दुन्या की सबसे अच्छी ममी है तो अब तुम ममी के साथ रहना चाहते हो हां क्या कह रहुत दूँसर है आपको पता है वो जो बैट्रीवल गाड़ी है न वो ममी मेरे लेने वाली है वो गाड़ी तुम ने उनसे मांगी नहीं मैने तुम्स का के मुझे बहुत अच्छी लगती है तुनि recommand अच्छा मैं तुम्हारे लिए खारी लूगी कि लेकिन दोने उंसे क्यों मांगी वह तो मैं लेने वाला था कि आपने तवर भीर ले लुआ कि में लाने वाला था वालि notre birthday के लिए मेरी बरदे चली भी गई हाहा मुझे मालू मैं है tak ठीक है वह अरज राने वालाओ प्रॉमिस हाँ प्रॉमिस समझेब मैं तुम्हारे लिए यह मेरी गारी आने वाली है यवह हुआ भाइस अब यह यह गारी कितने कि पांच थार रुपया पांच हजार यह तो बहुत ज़्याद्य के लिए एक इदा में 5000 रुपया, लेना हो तो लो, 5000 रुपय एडवांस, सर मुझे जरूरत है, यानि एक नहीं, दो नहीं, पूरे 5000 की आपको जरूरत है, सुझेंगा उट्मिन साहब, सर आप हर मेने 1000 रुपय काट सकते, पांच महीनों में एडवांस पूरा हो जाएगा, यानि क्या पांच महीने यहां ठहरेंगे, लगता है आपको किसी घटिया फिल्म में गाने का मौका मिल गया है, और आप फिर खिसकना चाहते है, नहीं सर, ऐसा बिलकुल नहीं है, वह सपने तो मेकप के भूल चुका हूँ, अब मेरी जिंदगी का यह की मकसद है, मेरा 6 साल का बेटा, कल उसकी सालगरा थी, और मैंने उसे एक तोफ़ा देने का वादा किया था, तोफ़ा? पांच हजार का? सुना मिस्टर गाडविन मैंने अपने बेटें को अठनी का तोफा नहीं दिया और यह साथ 5,000 का तोफा दे रहे हैं मिस्टर रोहित कुमार आपने कहानी बहुत खुबसूरत बनाई है लेकिन मैं उसमें आने वाला नहीं हूँ सर्व मेरी बात तो अब मेरा वक्त जाय मत कीजिए चलिए अपना काम कीजिए अरे आप काम कीजिए न को तमाशा थोड़ी हो रहा है तो आप नहीं देंगे बिलकुल नहीं अधिये का करा हो मैं पुलिस को बलाऊंगा अधिया बच्छाब इसी है वेटर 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 देखो नहीं यह अधिया मेरे अकॉन में लिग देना अरे देखो भाग रहा है करो अधिया करो अधिया करो करो हाँ हाँ पैसे चीड़ो पैसे चीड़ो परीदा चाची आपको पता याज डाडी मेरे लिए बैच्छाली गारी लाने वाले है अच्छा यह तो बहुत अच्छी बात है अच्छा बहुत देर हो चुकिए खाना खालो नहीं मैं अब भी नहीं खाऊंगा जब डाडी आएंगे मैं तभी खाऊंगा वो पता नहीं कब आएंगे मुझे पप्पो और मुनीका होमवक्त तराने है चलो जल्दी खालो नहीं मैं अभी नहीं खाऊंगा अच्छा मैं यहां रखके जा रही हूं जब भूख लगेगी तब खालेना ठीक है बंगेजाए ज़गे पालेना जल्दी खालेना रही है आप वापस का बाई मुझे तर पता है नी जला दाडी दाडी का है तुमने अपना खाना के नहीं खाया अभी तक मैं तो आपके लिए वीट कर रहा था तो मैं इतनी दीर तक जागना नहीं चाहिए मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन दाडी मैं तो आपके लिए वीट कर रहा था कि जब आप आए तो हम दोनों साथ म मैं खाना कहांगे I am sorry Sonu I am sorry क्या हो दड़ी मैं हार गया बेटा हार गया मैं मत रोए प्लीज मत रोए दी प्लीज मत रोए मेरे बेटे ने मुझसे एक चीज मांगी और वो भी मैं दे नहीं पाया है, मेरी संध्य की सबसे बड़ी हार है हार वा डी मुँझे नहीं चाहिए दी सच मैं मुझे गारी नहीं चाहिए उसकिने zijn यह देखो सोनु, मेरे पास थोड़े पैसे हैं, लेकिन में और पैसे लाओंगा लेकिन वो गाडी मैं तुमाने लाओंगा सोनु I love you, सोनु I love you I love you too, Daddy लेकिन शराप पीन प्लीज बन कडिजे मैं तुमरे ली गाडी लाओंगा सोनु मैं सोनु मैं तुमरे ली गाडी लाओंगा सोनु सोनु I love you, सोनु I love you I love you मिस्टर पवन मलोतरा ने मुझे धर बुलाए आये सर Rohit मुझे माफ करना मैंने तुम्हें यहां बुलाया पवन जी का नाम लेके वरना तुम नहीं आदे मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है अब भी कुछ रह गया बात करने के लिए Rohit प्लीज बैच जाओ मैं सर्फ इतना जाना चाहती हूँ क्यों तुमने जो कुछ भी कहा क्या वो तुमारा आखरी फैसला है क्यों क्या तुम्हें अभी भी लगता है कि तुम मुझे कभी मिलना नहीं चाहती बिल्कुल तो फिर मुझे मेरा बेटा चाहिए क्या क्या कहा तुमने मैं सोनु का अपने साथ रखना चाहती हूँ सोनु तुमारे पास रहे क्या बाक्वास कर रहे है तुम यह तुमने सोच भी कैसे लिया जब उसे तुमारी जरुवत थी तुम उसे छोड़की चली गई तुम जाते है मारी क्यों देर साल तक उसे मिलने की कोशिव भी नहीं कई कभी यह नहीं पूछा के वह जिंदा भी आया नहीं और अब तुमें सोनु चाहिए देखो सोनु को मेरी ही जरुवत है वह मेरे साथ खुश रहेगा तो क्या वह मेरे साथ खुश नहीं है एक मिनट एक मिनट तुम कहना क्या चाहरी हो क्या मैं उसे खुश नहीं रह सकता हूँ मैंने इसा नहीं कहा रुवत तुम क्या समझती हो कि क्योंकि तुम्हारा बस पैसा है एक बंगला है तीन गाडियां है तुम उसे ज्यादा खुशी दे सकती हो रोइट प्लीज चिला हूं क्यों नहीं चिला हूं I don't care for your society देखो मैं उसकी मां हूं और यह हक तुम मुझसे चीन नहीं सकती और तुम भी मेरा हक चीन नहीं सकती हो मैं उसका बाप हूं और वो मेरे साथ ही रहेगा मैं सोनु को पाने के लिए अदालत तक चाओंगी पेना कैसे बजा रहा हूं? इज़न दाडी के दैसे ना? लालालालालालालालालालालालालालालालालालाला I'm sorry Daddy, मने प्यानो को हात लगाया कि इस नोटिस के मुताबिक मिस्स किरन आपसे तलाग चाहती है और वो ये भी चाहती है कि बच्चा उनके हवाले कर दिया जाए मुझे सिर्फ अपना बेटा चाहिए देगे मिसर रोई इससे पहले कि ये केस में अपने हाथ में लूँ मैं आपको एक बास साफ कह देना चाहता हूं कि इस तरह के मुकदमे में ज्यादातर फैसला मा के हक में जाता है लेकिन पिछले देड़ दो सालों से मैं उसकी देखभा जी साब तो इसके अलावा वो कोट कजेरे के खर्चे और मेरी फीस मिलागर कुछ पचास साथा जार रुपए लग जाएंगे चाहे आप केस जीते हैं या हारें आपके पास इतना पैसा है हाँ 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 आप केस तैयार कीजे ठीक है आप अगले बुद्वार को आजाएं दस बजे हम केस के बारें बात कर लेंगे और हाँ आप एडवांस में बीस हजार रुपए लिए आईएगा ठीक है हाँ हाँ मैं सारे इंसु का अधन्रहत गधा देसक्ता हूँ यह ऍजय कम से कम चारत्र कमाने है ही जलिये कम से कम पचीन घ्र तो दीजे कंदरें पंदर्रwhere यहारो ही ज्यादा नहीं दे सक्ता ही कई ठीक हे आप जाईए है नहीं हम को बेचना नहीं है साब आप जाईए प्लीज ठीक है साब आपका माल है आपकी मर्जी ठीक है चलता हूं समय नमश्कार जाईए वैसे टाइम खोटी किया पता नहीं क्यों ला लिया मुझे बेक आदमी तू पागल हो गया तेरे इंस्रुमेंट की कदर ये कबाड़ी लोग करेंगे खाम खाम पर लिष्टेगा किसको अमर कोशिक को तू तो सचमुझ पागल होगे वो मुझे हर गाने का हजार उपए देने को तयार है और नाम किसका होगा उनका नहीं रोयत तुम ऐसा नहीं करना चाहिए ये सारी मेनद तुम्हारी है तुम्हारे सारे सपने सारे अर्मान कि तुम किसी गाने बहुत अच्छे हैं रोयत और उसकी शाहरत सिर्फ तुम्हें मिलनी चाहिए मुझे भी ऐसी लगता था कि मेरे गाने बहुत अच्छे हैं लेकिन इतने सालों की कोशिश के बाद अगर किसी और को ऐसा नहीं लगता तो शायद मैं ही गलत हूं, शायद मेरे गाने वाक आने मेरे लिए अन्मोल है वरना सिर्फ कागस पे कुछ लकी रही है नहीं दो आने मेरे लिए भीडाया थ। दिल मेरा झृड़ाया क्यों जब ये दिल तोर नाही था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मूमोड नहीं था दिल मेरा चुराया क्यों जब ये दिल तोड नहीं था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मूमोड नहीं था Why did you break my life? Why did we fall in love? Why did you go away, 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 away? ओ, दिल को धड़कना तुने सिखाया दिल को तड़पना तुने सिखाया आँखों में आशु छुपे थे कहीं इनको छलकना तुने सिखाया सीने में बसाया क्यों दिल से जब खेलना ही था हमसे दिल लगाया क्यों हमसे मुमोड ना ही था दिल मेरा चुराया क्यों च्थिbro को सुन हून — युथर गदिए पेखने पास, युथर जुथर औम बसे हाएा hat च्यों ओयर को व घवन। बदी लीव वनुयाफों अपास, युश पयाध। मिलती थी नजरे जब भी नजर से उठते थे शोले जैसे जिगर से सासों से निकला जैसे धुआसा बनता था मुझे से जीते ना मरते आग क्यों लगाई जब दुझाये दिल छोड़ ना ही था हम से दिल लगाया क्यों हम से मो मोड़ ना ही था और आप दोस्तो इस साल के बेस्ट मुजिक डिरेक्टर का फिल्बेयर अवार्ड वड़सां दिल मेरा जुराया क्यों जोतो अमार वाषे बनता था बनता था वाई अपर ने यस मिस्टर भोजवानी, you may proceed. मैं जो कुछ भी कहूँगी, सच कहूँगी, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगी. मिस्टर रामदयर, क्या आप अदालत को आपकी बेटी मिस्टिस किरन के बारे में कुछ बताएंगी? मेरी पेटी एक बहुत ही सीधी साथी लड़की है, जो अच्छे घराने की लड़कियों के लक्षन होते हैं, वो सब हैं उसमें, बहुत ही आग्याकारी लड़की है वो. तो आपकी मर्जी के खिलाफ उसने रोहित कुमार से शादी क्यों की? बस यह एक ही भूल उसने जिन्दगी में की है, जिसका नतीजा उसे आज तक भुगतना पड़ रहा है, इस साथ में ने उस पर इतने जुन ठाए है, कि आधी रात को उसे घर चोड़कर जाना पड़ा, धनिशन राम देल, आप जा सकती है, रौहित कुमार के करेक्टर के बारे में आप अदलत को कुछ बताएंगे? इस आदमी का कोई करेक्टर ही नहीं, इसके बारे में क्या बोल सकता हूँ? मेरे हिसाब से एक नमर का बदमाश और आवरा आदमी इसकी बोली सुरत पर मज जाएगा इसी सुरत और बातों की जहांसों से इसने मेरी बेटी को पसा है अच्छा ये कहके बहुत बड़ा सिंगर बहुत बड़ा मिजिक डियर्टर बने वाला लेकिन आज उसी कट्ये में है वहां से मेरी बेटी निकल के कहां से कहां पहुत गई और हम नहीं चाहते कि सोनू इसके साथ रहके इसी की तरह आवरा और बदमाश में अपनी जिम्मेदारियों को समालने में रोहित कुमान ने कभी कोई थिशकी चाहट दिखाई जी नहीं उन्हें टालने की कोशिश की ज जी कभी नहीं बलकि उस ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने बेटे के साथ ही गुजारता है उसके साथ हसना खेलना कहानिया पड़के सुनाना गुमाले ले जाना सुनी लिए उसकी जिन्दगी है उसका सब कुछ मैंने बहुत कम ऐसे बाप देखें जो अपने बच्चे के लिए इतना सब कुछ करते हैं शुक्रिया फरीदा जी बहुत बहुत शुक्रिया that's all your honor your witness mr. भोजवाणी फरीदा जी आप मिस्स किरन को कितने सालों से जानती है करीबन साथ साल से good कभी भी मिस्स किरन ने आपको अपनी जाती जिन्दगी के बारे में कुछ बताया जी क्या कि अरसल वह खुश नहीं थी खुश नहीं थी किसे कि रोहिद से क्या मिस्स किरन ने आपको कभी भी यह कहा था कि रोहिद कुमार को अपने बेटे की बिल्कुल परवाह नहीं है कि परिदा जी जवाब दीजिए मैंने सुना नहीं है हां लेकिन यह सब बाते किरन की घर छोड़ने से पहने की रोहिद कुमार को अपने बेटे की बिल्कुल परवाह नहीं थे अब यह बताईए फरिदा जी कि आपने कभी भी मिस्स किरन को घर छोड़ने की राई दी थी है की जी नहीं गर छोड़ने के तीन दिन पहले फरिदा जी आपने नहीं कहा था कि अगर तुम इतनी ही दुखी हो तो तुमारे लिए घर छोड़ना ही बहतर होगा अगर तुम इतनी दुखी हो तो रोहित से अलग हो जाना ही तुमारे लिए बहतर होगा लेकिन किरन मेरी अच्छी दोस्ती और मुझे उसकी फिकर थी और आप भी है इसलिए मैंने उससे जो कुछ भी कहा था कि अगर किरन रोहित के साथ रहती तो या वो पागल हो जाती या उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता या आत्म हत्या करने के लिए भी मजबूर हो जाती लेकिन मैंने ऐसा को और आप चाहती है कि एक मासूम बच्चा ऐसा आदमी के साथ रहे किरन तुम बहुत बढ़ी भूल कर रही हो रोहित बिल्कुल बदल गया है ओडर ओडर वो पहले जैसा नहीं रहा है किरन प्लीज मेरी बात सुनो ओडर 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 अगर आप नहीं जाती तो इसे अदालत की तौहीन माला जाएगा मिस्टर भातीज यह आप कैसा केस लड़े मेरी समझ में आ रहा है इस तरह तो हम लोग केस हार जाएंगे प्लीज हटी आप उनके वकील को देखिए हमारा हर गवास सच कह रहा है फिर भी वह जूट साबित कर रहा है वह आप क्या चाते हैं आप क्या चाते हैं कि मैं भी आप अपना बच्चा चाहते हैं बोलिया बोलिये मैं वैसे केस लड़ता हूं बोलिये मैं भी उसकी तरह जूटी गवाई पेश कर सकता हूं करूँ जी नहीं आप मंदारी से केस लड़ीए आम सॉरी और आज उसे देखिए कैसे अकेले उसने अपने आपको संभाला है मेरे खाल से वो एक आदर्शनारी है शीज दी अल्टिमेट वूमन थैंक्यो मिस सुनी तब मिस्स अबधीजा नो कोशे नियोर अनुर मिलोड मेरा अगला गवाह है मिस्सर मूल चंद गंगर यह कहां से आगया पता नहीं मुझे कौन है यह हमारे मॉल्ले का बनिया है मेरी इसके साथ बंती नहीं है आपने कुछ बताया है ने इसके बारे मुझे मुल्चन जी आपकी दुकान रोहिद कुमार के घर के नीचे हैं बिलकुल फिर तो आप रोहिद कुमार को अच्छी तरह जानते होंगे बहुत अच्छी तरह सुनाएं आपकी दुकान से सारा सामान उधार में ले जाते हैं हमेशा फिर आपकी उधारी तो चुकाते ही होंगे नहीं नहीं उसके बावजूद आप उन्हें सामान उधार में देते रहें वो तो हम सब को देते हैं आप उमारी दुकान पर आओ तो आपको भी देंगे क्या आपने पुलिस में रिपोर्ट लिखवाने की धमकी दिए थी जब इन्होंने शराब के नशे में धुद्ध होकर आपको मारा था कि अब वो तो मैं अगर आपकी पत्नी के बारे में कुछ उल्टा सुल्टा बोलूं तो आप भी मुझे मारोगे उसका मतलब यह थोड़ा है कि आप बुरे आदमी हो अपने बच्चे सुनील को अरे सुनील के लिए तो वह अपनी जान दे दे वह अपने बच्चे को बहुत प्यार करता है वकिल साहिब उतना प्यार करता है जितना प्यार मैं अपने बेटे को नहीं करता देखिए पेट की आग प्यार से नहीं बुझती है वह बाप अपने बेटे को क्या देगा जिसने अपना घर खुदी उजाडा है नहीं गर रोईत कुमार नहीं उजाडा है उसने वो अरत ने वो जो वहां बेटी है उसी ने मरबाद किया रोईत कुमार का घर जो आप से पूछा जाए उसी का जवाब दीजिए फैसला मज सुराइए माफ करना जच साहिब मैं कोट में पहली बार आया हूं कोई भूल हो गई हो तो माफ कर देना यह तो इनों ने बुलाए इसलिए मैं आया अब जाईए नहीं आपकी बात सच है आपकी बात सच है कि खर्चा आसान होगा किरण देवी के लिए बहुत बड़ी एरोईने बहुत पैसा है ना उसके पास लेकिन यह रोहित कुमार के लिए आसान नहीं था फिर भी अपने बेटे को पाने के लिए उसने क्या किया मालूम है उसने अपने सारे जीवन की कमाई अपना सारा संगीत अपने सब गाने अमर कोशिक को बेश डाले और वो आज उसके मुजिक को अपने नाम से चला रहे है और ये बात तो आपको रोहित कुमार नहीं बताई होगी नहीं रोहित कुमार क्या बताएं मैं जानता हूं अरे मैंने सुने उनके गाने उनके गाने सुन-सुन के मेरे कान पग गए थे वो गाना है ना राजा को रानी से त्यार हो गया वो गाना रोहित कुमार का हुआ किरन जी आप अपने बेटे से प्यार करती है जी बेहत फिर भी आप उसे छोड़कर चली गई क्यों रोहित का यह सोचना कि मैं हमेशन नाकामया भी ही रहूंगी मेरी आत्म विश्रस को तोड़ने लगा था मैं यह मानने लगी थी कि जरूर मुझ में कुछ कमी है मैं उलज गई थी अपने आपको खोने लगी थी और इस पुल्चोनल गुटन में कबरा के मैंने घर छोड़ दिया और उस वक मुझे यही लगा कि सुनिल की बेतर ही इस ही मैं है कि मैं उसे अपने साथ ना ले जाओं तो फिर आज आप क्यों चाहती है कि आपका बेटा आपके हवाले कर दिया जाए मैं जानती हूँ कि एक बार मैं उसे छोड़ के चली गई थी यकीन मानिये इस भूल के लिए मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर सकती हूँ लेकिन आज हालात बदल चुके हैं और मुझे अपने आप पे पूरा भरोसा है मैं सोनों की देखवाल अच्छी तरह से कर सकती हूँ अगर पांट साल मैंने उसे समाला है दो साल अलग रहने के यह सजात तो नहीं कि मेरा बच्चा मुझे से छी लिया जाए और उसे भी मेरी ज़रुद है मैं यह नहीं कहती कि उसे अपने बाप की ज़रुद नहीं लेकिन अभी वह बहुत चोटा है और उसे अपने बाप से जदा अपने मां की ज़रुद है और मैं उसकी मा हूँ मैं उसकी मा हूँ Thank you Mrs. Kiran, that's all my lord Mrs. Kiran, अपने पती Mr. Rohit Kumar के साथ आपने करीब 6 साल कोजारे इन 6 सालों में कभी आपको इनोंने मारा पीटा? जी नहीं कोई गाली करोज? नहीं अपने बेटे के साथ कोई जाती की? जी नहीं अपने पती को आप शरावी कहेंगी? नहीं इन्होंने आपके साथ कोई वेवभाई मेरा मतलब है किसी गयर औरत के साथ इनके तालुकात रहे? जी नहीं तब तो साफ जाहर है कि आप ने अपने पती को क्यों छोड़ा? ये बताइए मिस्स किरन के शादी से पहले सबसे लंबा जाती रिष्टा आपका किस के साथ रहा? मेरे मा था पिता के साथ? जिनके साथ आपने कोई 22 साल गुजारे होंगे फिर भी आप उनकी मर्जी के खिलाब गई और रोहित कुमार से शादी कर लिए जी हाँ क्योंकि मैं रोहित से प्यार करती थी आइसी अच्छा अपने माबाब को छोड़कर सबसे लंबा जाती रिष्टा आपका किस के साथ रहा? मेरे ख्याल में मेरे बेटी सुनिल के साथ जिसके साथ आप पांस साल रही और तब से अब तक सिफ एक बार मिली मिसिस करन आपके पती, आपको नहीं लगता ही सबसे लंबा जाती रिष्टा आपका इनके साथ रहा? मिसिस करन मैंने कुछ सुना नहीं कि कितने सालों तक ये रिष्टा रहा शादी से पहले और शादी के बाद? करीब साथ साल साथ साल इसका मतलब ये कि वो रिष्टा जिसे समाज में हम शादी के नाम से जानते हैं जिसे हमारी संस्क्रती में पवित्र और अटूड माना जाता है सबसे एहम माना जाता है उस रिष्टे को कायम रखने में आप नाकामयाब रही अब्जेक्शन मिला ओवर रूल्ड मिसिस किरन आप जवाब दीचे प्लीज बोलिए मिसिस किरन क्या आप मानती है कि इस रिष्टे को बरकरार रखने में आप नाकामयाब रही नहीं मैं नाकामयाब नहीं तो इसे आप क्या कहेंगी कामयाब मिसिस किरन आपकी शादी तलाक तक पहुंच चुकी है यह हम दोनों क हम दोनों नहीं, Mrs. क Knights अपने पती का घर छोड़करण और चलिगे ती वो नहीं इस रिष्टे को कायम रुखने में आप नकामेब रही हँ हमारी शादी ना कामें शादी नहीं, Mrs. Karen, आप, आप ना कामयाब रहीं जिंदगी के इस एहम रिश्टे को ने काम रखने में आप ना कामयाब रहीं हा या ना जदा जोर से बोलिये, Mrs. Karen, मैंने सुना नहीं, हा या ना हा क्यो हनर वाइस साल के अपने मावाब की रिस्ते को इन्होंने एक दिन में तोड़ दिया, तो इस बात की क्या गारजी है यह और अर्फ, इक बच्चा मिल जाने के बाद यह उसे भी दो जा तीन साल में नहीं छोड़ देंगी करेंगी कल के बाद आपका केस वी हो गया इसके बारे में क्या कहेंगे आपको केस नहीं हा रहे लेकि लगता है इस बार आप यह केस आगेंगे प्लीज आप ए रहानर आम तोर पर ऐसे जगड़ों में हमेशा औरत का पल्ला भारी रहता है क्यूंकि वो एक औरत है एक मा है लेकिन इस वक्त सवाल बच्चे का है जहां तक मैं समझता हूं अदालत को यह फैसला करना है कि बच्चे की भलाई किसम है सुनील की भलाई किसम है पिछले करीबन दो सालों से मैं उसके देख भाल कर रहा हूं कुछ चीजें सीखी है और बहुत चीजों का एसास हुआ है और धीरे धीरे मैं समझ पाया हूं कि एक अच्छा बाप बनने के लिए क्या जरूरी है ज़रूत है धीरच की ज़रूत है उसके साथ वक्त गुजारने की घंटों तक उसकी अजी बजी बाते सुनना सुनते सुनते ठक जाना लेकिन फिर भी उसकी बाते सुनते रहना उसके कि उसे जरूत हो उसके पास है ना ताकि उसे कभी अक्यलापन महसूस नहोग और यह सब करने के लिए कि प्यार की जरूत है और मैं यह नहीं जानता कि कि यह कहां लिखा है कि एक औरत मर्द से ज़्यादा प्यार दे सकती है कि एक माँ अपने बच्चे को बाप से ज़्यादा प्यार करती है मैं यह नहीं कहता कि इससे अच्छी परवरिश नहीं हो सकती है लेकिन मैंने अपनी तरह से पूरी कोशिश की है मुझे कभी कभी घुस्ता भी आता था मैं उसे डांट देता और वो रूटकर सो जाता हूं लेकिन फिर हम दूनों सुबह उठते साथ नाश्ता करते हसते बाते करते जैसे कि कुछ होए नहीं हो पिर मैं से स्कूल छोड़ने जाता है स्कूल से लोटते वो मुझे दिन बर की बातें बताता है रात को हम दोने साथ खाना खाते हैं और फिर मैं से कानिया सुना था हमने एक दुनिया बनाई है बहुत प्यार से और अगर यह तूट गई तो फिर कभी बन नहीं पाएगी किरने समत करना प्लीज मेरे सद्दुबारे समत करना प्रुवत कुमार आपने अभी अभी अधालत से यह कहा कि अधालत को यह सोचना चाहिए कि आपके बेटे सुनिल की भलाई किसमें है जी आपकी मुलाकाच जब पहली बार मिस्स किरन से हुई तब आप कौपर चिमरी रेस्टोरा में काम करते थे जिए उसवकत आपके तंखा क्या थी है तीन जारुपे महिना में लेकिन आपको तो वहां से निकल दिया गया था निकल ना नहीं गया था मैं और मैंने वह नोकरी खोड़ दी नौकरी चोड़ी मैंने तो सोचा था कि शाधी के बाद आदमी के खर्चे और जिम्मेदारी और बढ़ जातें मुझे सिंदगी में आगे बढ़ना था एक कामयाप सिंगर बनना था मुझे अपको बहुत आफर आए मुझे एक आफर आया थी आहां आमर कोशिक के साथ लवली लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपने उनकी कोई कोई भी फिल्म में गाना गाया हो या गाया था मैंने वो फिल्म छोड़ दी वो भी छोड़ दी क्यों हमारे बीच कुछ अन्बन हो गई थी इसलिए अन्बन इसके बाद आपने क्या किया मैंने पराणी नौकरी फिर सिश्रू कर दी वही कॉपर चिवनी रेस्टोरा जी इस बाल आपकी तन्खा क्या थी मिसरोई मैंने सुना नहीं इस बार आपकी तन्खा क्या थी कि दाइजार रुपए दाइजार पहले तीन हजार और अब धाइजार अब पहले इसे इंसान होंगे जो तरक्की की सीड़ी उपर से नीचे की तरफ चड़ते हैं और और मुझे नहीं लगता कि इसमें आपके बेटे की फलाई है अन्यवे तेरा सप्टेंबर की रात को आपने कौपर चिमनी रेस्टोरा के कैशियर से पांच हजार रुपिये लूटने की कोशिश की ओवर रूल देखिए लूटने की कोशिश ने की थी मैं सरे गुधार मां जो मैं वापस करने वाला और सिर्फ मार पीटी ने मिल और रेस्टोरा का पूरा फरनीचर तोड़ा गया था रेस्टोरा को काफी नुकसान भी पहुंचा था और इस जुन के लिए रोहित कुमार को कुछ घंटों के लिए हवालात की हवा भी खानी पड़ी थी हाँ या ना egeै देखें मैं ज़ूआ भी ग्यूश्य करना हूं जो में हाँ या ना मैं नहीं नहीं मृषट पे था जिसा इंए hearing अब स्क्रमार square कर मारी अपने हवालत की हाभा खाई थी या नहीं कि जी हां गर्ड ना मिस्टर रोहे क्या अपने आपको एक जिम्मेदार बाप समझते हैं जी तो क्या ये सच है कि आपकी लापरवाई की वज़े से आपका बेटा सुनेल अपनी एक आग खोने वाला था आपका बेटा सुनेल अपनी एक खोने वाला था इखी वो लापरवाई से गिर गया था और अपनी एक आग खोने वाला था मिसर्जोईद बताईए क्या ये सच है या नहीं जी तो आप मानते हैं कि आपकी लापरवाई की वज़े से आपका बेटा अपनी एक आँख होने वाला था जी अब लूट अब लूट अब लूट अब लूट मुझेने मालमता मेरा वकील ये बात को अब मिलाएगा उसने तो मुझसे बहुत सारी चीज़े पूछी थी मैंने तो सिर्फ उसके सवाला को जवाद दिया मैं जानती है तुम्हारी कलती नहीं थी मेरा यखीन करो मैंने ये जनमुझ की नहीं किया प्लीस बिलीव में रोहित रोहित प्लीस तमाम गवाहों के बयानों को सुनने के बार अदालत इस वैसले पर पहुंची है कि बच्चा सुरेल कुमार मिसिस किरन के हवाले कर दिया जाए अजल अदालत व्लीस थाल अजल अजल जदी डारी डारी आश्चा स्पूल बंच शुट्टिया शुरू ये फ़से एक बंचे कर चुटिया है कि युक्ति ये जदिय। आइस क्रिम का उगे नहीं मुझे गोला है पता है दाड़ी मेरे क्लास के सारे बच्चे स्कूल्ट्री पर सिम्ला जा रहे हैं लेकिन मैं उनके साथ नहीं जाओंगा मैं तो आपके साथ माठे रान जाओंगा हम लोग तो बहुत मज़ा करेंगे सिर्फ हम और आप है ना दाड़ी मालो कल जो ये सारी दुनिया साथ मेरा नहीं देगी कौन है फिर मेरी मन्जिल का हम सफर सोनो मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ यह ले बेटा मेरी तरफ से प्रेजर्ट सीजन बॉल क्रिकेट खेलने को आना हम लोग मैच खेलेंगे हां और तुम मेरी टीम में खेलेगा समझे हम दोनों मिलके इस बनिये की टीम को हरा देंगे यस रामडैल सेट का फोन आट है को उडर से गाड़ी निकल गया है अच्छ जर सामान उठाओ हम लोग नीची चलते मत रो सोनो चलो ममी कहां बहुत मजाएगा तुमको वहां बहुत सारे खिलाओने होंगे तुम्हारे लिए और फिर मैं भी तॉआँगो तुमसे मिलने के लिए है ना कमान चेरब परीदा जरा इसको नहीं चले जाओ मैं अभी आता हूँ चीक है तुम्हारा बैट कहा है सुनील बैट कहा है तुम्हारा बूल गया होगा मैं लेकर आता हूँ आओ बेट आओ कि अो कि अ सुन अ सुन आओ क॥म्हार झाल pessoas चाल कि सोनु नीचे गया है रोहित मैं तुमसे कुछ क्या कि यह सोनु का बैठ है उपर ही बूल गया था मैंने कली क्रिकेट का सारा समान करी था क्यों अब यह बैठ उसके ठीक नहीं है क्या कि मुझे अचाना कियादा है कि सोनु को क्रिकेट का बहुत शौक है और यही नहीं मैंने वह सारे खिलाओने करी थे जो से हमेशा चाहिए थे और जानते हो मैंने उसका कमरा बिल्कुल वैसे बना जैसे यहा है वही बिस्तर वही चोड़ी स्टेबल वही अलमारी यह तक मैंने दीवारों के रख भी पता क्योंकि मैं चाहती थी कि जब सोनु सुबह उठे तो उसर लगे कि वह अपने ही घर में है और मुझे अइसाद सवा यही उसका गर है पेचांची असे घर नहीं बता रहो है सोनु यही रहेगा यही उसका गर है पिछले दिनों हमारे सित्दगी हमारे चस्पान एक खुली किताबन के लोगों के सामने आगे मुझे माला मैं तुम्हें भी बहुत दुख हो आओगा आज मैंने जाना कि इंसानी रिष्टा से बढ़कर और कोई चीज नहीं होगी आप सॉरी रोए जो कुछ भी हो उसके लिए आप सॉरी सॉरी तुम यही रोगे बापा के पास यही तुमारा घर है किरान अजय तुमारा भी यहां प्रस्टा कर दो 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 एक दो प्लाई बाहर दो